बेलकम टू एग्जाम भी विचन तो आज की इस वीडियो में हमें डिस्कस करेंगे हिंदी साहित्य की 2000 प्रशनों के इंतरगत अगले पार्ट को इससे पहले हमने इसके बहुत से पार्ट को डिस्कस कर लिया है अगर भी तक आपने उन्हें नहीं देखा है तो अपने देख सकते हो इसका प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इसी के साथ अगर भी तक आप हमारे टेलिग्राम और बर्ट से प्टूप के साथ नहीं जुड़े हैं तो आपने के साथ भी जुड़ सकते हो उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा हाँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक शिर और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो जो पहला प्रेशन पूछा गया है यहां पर यह आधनिक काल के लिए इन में से कौन सा नाम नहीं दिया गया है तो यहां पर जो सही बिकल्फ रहेगा तो वो होगा सामीक काल जो सामई काल है ये आधुनिकाल के लिए नाम नहीं दिया गया है बाकि जो नाम दिये गए है ये है बरतमान काल, गद्यकाल, आधुनिकाल ये तीनों ही नाम आधुनिकाल के लिए नाम दिये गए है अगला जो कोशन है ये है दो इसमें पूछा गया है इन में से आधुनिक काल की समय इस्तिमा क्या है तो जो आधुनिक काल की समय इस्तिमा मानी जाती है तो ये मानी जाती है 1843 इसवी से लेकर 1923 इसवी तक तो सही विकल्प यहाँ पर भी रहेगा अगला question है तीन इसमें पूचा गया है 252 बैशनवन की बारता के रचनाकार कौन है तो जो 252 बैशनवन की बारता के रचनाकार होंगे तो यह होंगे गोकुलनाथ सही विकल्प यहाँ पर सी रहेगा यहाँ से आपके लिए एक प्रेशन छोड़ देता हूँ आपको बताना है कि जो गोकुलनाथ थे इनके पिता का क्या नाम था अगला question है चुरासी बैशनवन की बारता के रचनाका नाम बताईए तो जो 84 वैशनवन की बारता के रचाईता है यह भी गोकुलनाथ ही है सही बिकल्प यहाँ पर ए रहेगा यहाँ पर मैं उपको थोड़ी सी हिंट दे देता हूँ जो गोकुलनाथ के दादा थे तो यह थे बलवाचारिय अगला कुशन 15 में पूछा गी है श्रिंगार रसमंडन गरंत के रचाईता कौन है तो जो गरंत है श्रिंगार रसमंडन इसके रचनाकार है बिठलनाथ सही बिकल्प यहाँ पर भी रहेगा यहाँ पर आपको यह भी बता देता हूँ जो यह प्रशन है नाकेवल नेट सेट के लिए ही महत्पुन है अपीतु यह हिंदी साहित्ते की सभी प्रिक्षाओं के लिए महत्पुन रहने वाला हो चाहे प्रिक्षा कोई भी हो हिंदी साहित्ते से रिलेटीड हो वहाँ पर आपको ये प्रशन अवश्य देखने को मिलेंगे इसलिए आपने स्किप ना करिए शुरू से लेकर वीडियो को अंतक ध्यान प्रूबक देखिएगा अगला कोशन है छे इसमें पूछा गया है इन में से कौन सी पुस्तक बरजवाशा गद्या में लिखी गई है तो जो बरजवाशा गद्या में लिखी गई पुस्तक है ये है अश्टियाम सही बिकल्प यहाँ पर बी रहेगा अगला कोशन है साथ इसमें पूछा गया है अश्टियाम का रचनाकाल क्या है तो जो अश्टियाम का रचना काल रहेगा तो यह है 1603 इस्वी सही बिकल्प यहाँ पर C होगा अगला कुशन ने आठ इसमें पूछा गया है चंद चंद बर्नन की महिमा के रचईता कौन है तो जो चंद चंद बर्नन की महिमा के रचईता है यह है गंकवी यहाँ पर सही बिकल्प भी रहेगा तो जो गंकवी थे यह अगवर के द्रवारी थे इनकी रचना है चंद चंद बर्नन की महिमा यहाँ पर आपको एक तथ्य बता देता हूँ जो चंद चंद बर्नन की महिमा गरंत है इसे जो बच्चन सी है उन्होंने अपने इतिहास गरंथ हिंदी साहित्ती का दूसरा इतिहास इसमें उन्होंने इस गरंथ को जाली गरंथ बताया है तो इसे भी याद रखिएगा ये प्रशन भी कभी बन सकता है प्रिक्षा में अगला कोशन है नौ इसमें पूछा गया है भाषा योग बशिष्ट के रचईता का नाम क्या है तो ये होगा रामपरसाद दनी रंजनी सही विकल्प यहाँ पर डी रहेगा अगला कोशन है दस इसमें पूछा गया है प्रेम सागर की रचना किस लेखक ने हिंदी में की है तो जो प्रेम सागर की रचना हिंदी में की है ये की गई है लल्लू जी लाल के दुवरा सही विकल्प यहाँ पर यह रहेगा अगला जो कोशिन है यह है 11 इसमें पूछा गिया है भाषा योगवशिष्ट के रचनाकार इन में से जो भाषा योगवशिष्ट है इसका रचनाकार बताना है इन में से क्या है तो यह रहेगा अठार्मी शती अगर इसके रचनाकार के बारे में पुछा जाएगा तो हमने से अभी पढ़ा था तो इसके रचनाकार होंगे रामपरसाथ निरंजनी एकला कोशन है बारा इसमें पुछा गया है उदेवान चरित किस रचना का दूसरा नाम है तो जो उदेवान चरित है ये रानी केत्ट की कहानी का दूसरा नाम है सही विकल्प यहां पर सी रहेगा अगला कोशन 13 इसमें पुछा गया है नासी केतो पाख्यान के रचाईता का नाम बताईए तो जो नासी केतो पाख्यान रचना है इसके रचाईता होंगे सदल मिश्र सही विकल्प यहां पर बी रहेगा अगला कोशन 14 इसमें पुछा गया है इनमें से मुशी सदासुख लाल नियाज की रचना कौन सी है तो जो मुशी सदा सुखलाल नियाज है इनकी रचना का नाम सुखसागर होगा सही विकल्ब पी रहेगा अगला कोईशन है पंदरा इसमें पुछा गिया है इन में से फोर्ट बिलियम कॉलेज कलकता में कौन सा काम नहीं करता था तो यहाँ पर चार बिद्वान देएगे हैं इन में से एक जो फोर्ट बिलियम कॉलेज कलकता में काम नहीं करते थे तो यह होंगे इन्शा अल्लाग हाँ सही भी कर डी होगा बाकि जो कलकता विश्व दिया लिया जो फोर्ड वीलियम कॉलेज कलकता में है यहाँ पर जो काम करते थे यह हैं जॉन गिल क्राइस्ट, सदल मिश्र और ललूलाल यहाँ से एक प्रशन इस परकार से भी यह इनकी रशना नहीं है बाकि सिहाँजन 32, बैताल 25 और शकुंतरा नाटक यह तीनों ही ललूजी लाल की रचनाएं है अगला कोशन है 17 इसमें पूछा गया है अगला जो कोशन 17 है इसमें पूछा गया है ललूजी लाल कहां के निवासी थे तो ललू लाल जी ये निवासी थे आगरा के सही विकल्प यहाँ पर ए रहेगा अगला कोशन है अठारा इसमें पूछा गया है लाल चंदरी का किस से सवंदित है तो जो लाल चंदरी का ये बिहारी सत्सई की ही ठीका है महतरपून प्रशन है अक्सर ये प्रशन प्रिक्षा में पूछा जाता है प्रशन इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि जो लाल चंदरी का है किस की रचना है तो ये होगी ललू लाल जी की अगला कोशन है 19 तो देखी यहां पर प्रेशन पूछा गया है लाल चंदी का के रचाईता कौन है तो यह है ललू लाल अगला कोशन है 20 इसमें पूछा गया है मुशी सदासुक लाल नियाज कहां के निवासी थे तो जो मुशी सदा सुख नियाज थे तो ये दिल्ली के निवासी थे इस सही विकल्प यहाँ पर भी रहेगा अगला कोशन है 21 Most important question है प्रिक्षा में अवश्य बनेगा अचारे रामचंदर शुकर ने हिंदी गद्धी के प्रबर्टकों में से किसे स्थान दिया है तो ये दिया था सदा सुख लाल नियाज को अगला कोशन है 22 इसमें पुछा गिया हिंदी गद्धे का सुतरपात कब से माना जाता है तो ये माना जाता है 1800 इसवी से तो जो हिंदी गद्धे का सुतरपात माना जाता है ये ठारा सो इस भी से माना जाता है C सही बिकल्ब रहेगा यहाँ अगला कोशन है 23 इसमें पुछा गिया है सर स्यद अहमद खां किस भाषा के बिरोधी थे तो ये थे हिंदी भाषा के बिरोधी 23 का सही बिकल्ब D होगा अगला जो कोशन है ये है 24 इसमें पुछा गिया है सर स्यद अहमद खां की भाषा नीती का बिरोधी के किस लेकक ने पूर्जो धंग से किया था तो ये किया था राजा शिपरसाद सितारे हिंदी के दवरा सर स्यद अहमद खां की भाषा नीती का बिरोधी ये राजा शिपरसाद सितारे हिंदी के दुवरा किया गया था डी से ही विकल्प रहेगा यहाँ अगला कोशन है उर्दू के समर्थक फ्रांस के विद्वान कौन थी तो जो उर्दू के समर्थक थे और ये फ्रांस के रहने वारे थे ये थे गारसाद तासी आपने इनका जो इतियास करंथ के बारे में तो अवसी शुना होगा इनके इतियास करंथ का नाम है द इस्तवार दार लित्रे उत्र एंदूई एंदूस्तानी ये इनका इतियास करंथ है और ये हिंदी साहित्ते का प्रतम इतियास करंथ ही माना जाता है तो कई बार ये प्रेशन पर पूशा जाता है कि जो इस्तवार दला लित्रे उत्र अंदू ये अंदूस्तानी है ये किस भाषा में लिखा गया है तो ये फ्रेंच भाषा में लिखा गया है सही वीकल्प यहाँ पर जो प्रशन की नुशार उर्दू के समर्थक फ्रांस की विद्वान कों थे ये थे गार्साद तास्ती